जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube, Facebook channel astro aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं साप्ताहिक राशिफल यानी 20 मार्च से 27 मार्च के वीकली राशिफल की। और एक और बार बता दूं, इस ये जो सप्ताह है बड़ा महत्वपूर्ण है, छह राशियों का सिंहासन योग बन रहा है। सिंहासन योग क्या होता है मित्रों? सिंहासन योग का मतलब अच्छा करियर में खुशखबरी, पद वृद्धि, धन वृद्धि को हम सिंहासन योग कहते हैं, जो कि छह राशियों का बन रहा है। इसके बारे में चर्चा करेंगे। और इस सप्ताह बहुत सारी गतिविधियां होने वाली है। सबसे पहला देखा जाए तो 22 तारीख से देखा जाए हिंदू यानी सनातन नववर्ष प्रारंभ हो रहा है, पिंगल नाम का विक्रम संवत प्रारंभ हो रहा है। तो सबसे पहले सभी सनातनी को हिंदू नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। दूसरी चीज़ देखा जाए तो 22 तारीख से लेकर और 30 मार्च तक चैत्र नवरात्र भी प्रारंभ हो रहे हैं। सबसे पहले हम इन्हीं के बारे में चर्चा कर लेते हैं कि चैत्र नवरात्र कब से शुरू है और कब ख़त्म है, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले चैत्र नवरात्रा देखा जाए तो इसमें जो घट स्थापना होगी वो 22 मार्च को होगी और दूसरा नवरात्रा 23 मार्च को होगा, तीसरा 24 और चौथा नवरात्रा 25 मार्च और पांचवा नवरात्रा 26 मार्च को, जैसा कि आप सारणी में देख सकते हैं, इसको नोट कर लीजिएगा। रामनवमी यानी नौवा नवरात्रा अगर देखा जाए तो 30 मार्च 2023 को रामनवमी है, यानी देखा जाए तो 22 मार्च से लेकर और 30 मार्च तक नवरात्रे प्रारंभ हो रहे हैं। कोई अगर आपको मुहूर्त नहीं मिल रहा किसी काम का, नवरात्रे में आग बंद करके कर दीजिएगा, क्योंकि अबूझ मुहूर्त होता है ये। अब हम चर्चा कर लेते हैं, बहुत से बुद्धिजीवी कहते हैं कि नवरात्रे तो साल में दो दो बार आते हैं और दुर्गा की पूजा या नवरात्रे में देवी की पूजन क्यों करा गया है, करने को कहा गया है, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं कि देवी की पूजा क्यों होती है। इसके तीन जवाब हैं, उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। पहला देखा जाए, ये पहला जवाब इसका ये है कि इस ब्रह्मांड के अंदर या प्रकृति के अंदर या चराचर जगत के अंदर जो फलने फूलने और विकास की जो शक्ति है उसको महा माया कहा जाता है। और स्त्री जो लेडीज़ है या स्त्री योनि है, हर किसी योनि के अंदर जो चौरासी लाख योनियों के अंदर जो स्त्री योनि है वो उस शक्ति का की कॉपी है, याद रखिएगा। यानी कि इसलिए नवरात्रि में स्त्री की पूजा की जाती है ताकि हमारे जीवन के अंदर भी और बृहद ब्रह्मांड के जीवन के अंदर भी विस्तार प्रचार हो सके। उसका जो महामाया शक्ति है वो स्त्री के हाथों में, इसलिए उसको नमन करना चाहिए। दूसरा इसका तार्किक जवाब भी है। तार्किक जवाब क्या है? इस पृथ्वी के इतिहास के अंदर खासकर जब से मानव सभ्यता बनी है तो इसके अंदर सबसे ज़्यादा शोषण जो जिस प्रजाति का हुआ है वो स्त्री का हुआ है। साथ ही साथ स्त्री को निंदा का पात्र भी समझा गया, गया है और स्त्री को देखा जाए तो कहीं ना कहीं मिथ्या संसार भी कहा गया है कि स्त्री मिथ्या है और स्त्री के छूने से आदमी भ्रष्ट हो जाता है। ऐसी ऐसी कहावतें, चीज़ें प्रचलन है, आप जानते ही हैं। तो मार्कंडेय ऋषि ने इसकी शुरुआत की। जब उन्होंने ध्यान इत्यादि करी तो उन्होंने देखा कि स्त्री शक्ति का स्वरूप है, परमानंद से मिलाने का स्त्री एक सहयोग मात्र है, यानी कि परमा आनंद जब भी व्यक्ति को मिल सकता है, जिसे चरम सुख कहते हैं या मोक्ष कहते हैं, उसमें स्त्री का बहुत बड़ा हाथ है। इसलिए तो कहा गया है यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, यानी कि जहाँ पर स्त्री की पूजा होती है वहाँ पर देवता रहते हैं। तो कहीं ना कहीं जो कोई महापुरुष है, चाहे भगवान है, चाहे कोई भी है, तो कहीं ना कहीं स्त्री का आ, का उसको भगवान बनाने में बहुत बड़ा सहयोग है। पहले पहला सहयोग तो यह है कि वो जन्मदात्री है, यानी कि जन्म दिया है इस धरा में जो भी जीव, चाहे जीव जंतु हो, चाहे मनुष्य हो, चाहे आदि मनुष्य हो, चाहे बहुत बड़ा मनुष्य हो या ऋषि हो, सबको स्त्री ने ही जन्म दिया है। तो स्त्री का हमें धन्यवाद अदा करते हैं। नवरात्रों में हम पूजा करते हैं स्त्री की, उस महामाया शक्ति की पूजा की जाती है। तीसरा भी इसका एक जवाब है। तीसरा जवाब है वैज्ञानिक जवाब क्या है कि नवरात्रा हमेशा चैत्र और आश्विन में आते हैं, आप जानते ही हैं। तो मार्च अक्टूबर के बीच में ही नवरात्रे आते हैं, आप जानते हैं। मार्च या अप्रैल में आ जाते हैं, अक्टूबर या सितंबर में नवरात्र प्रारंभ हो जाता है। उस समय पे प्रकृति के अंदर जलवायु और मौसम का परिवर्तन हो रहा होता है और वो जो नौ दिन है ना, वो बहुत खास दिन है। उसके अंदर यदि आप अपने खान पीन में, अपनी निद्रा में अगर आप परहेज करते हैं तो आप बीमार नहीं पड़ते, क्योंकि इस समय पे मानसिक परेशानियां बहुत ज़्यादा होती है, लोगों के अंदर चिड़चिड़ापन ज़्यादा रहता है, लोगों को की प्रतिरोधी क्षमता, जो शरीर की प्रतिरोधी क्षमता होती है वो कमज़ोर होती है, जिससे कि बहुत सारे सर्दी खांसी जुकाम, ईएनटी, पेट की प्रॉब्लम, एसिडिटी, कॉन्स्टिपेशन, बहुत सारी प्रॉब्लमें हो जाती है। कुछ लोगों को पुरानी जो बीमारियां ठीक हो, हो, हो चुकी हैं वो भी रिपीट आ जाती है, उस समय पे दवाई लेनी पड़ जाती है। इसलिए नवरात्रि के अंदर हम अपने शरीर को साधते हैं। तो ये मित्रों हमने बात करी नवरात्रि की। अब हम बात कर लेते हैं साप्ताहिक राशिफल की, यानी 20 मार्च से 27 मार्च की कैसी स्थिति रहेगी, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहले मेष राशि का देखते हैं। तो मेष राशि का ये जो सप्ताह है देखा जाए, शुक्र और राहु आपके कहीं ना कहीं लगन में बैठे हैं। तो सबसे पहले हम स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो शनि चंद्रमा की अगर हम बात करें के कारण आपको इस सप्ताह यानी 20 से 27 के बीच में थोड़ा सावधान रहना है। आपको पेट की समस्या मेष राशि को हो सकती है।
गैस की समस्या मेष राशि को हो सकती है, यानी पेट और पेट से आप ज़्यादा परेशान रहेंगे, यानी कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत आपको ज़्यादा रहेगी। अन्यथा आपका स्वास्थ्य अच्छा है। धन की स्थिति की बात करें तो सूर्य, बुध और गुरु त्रिवर्गीय योग का कॉम्बिनेशन इस सप्ताह मिल रहा है। तो इस सप्ताह कहीं ना कहीं मेष राशि वालों को तीन जगह से कोई ना कोई शुभ समाचार, धन संबंधी या अपने काम से संबंधित कोई ना कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा। पहला, नौकरी में कोई भौतिक सुख सुविधाएं आपकी बढ़ सकती है, यानी कि नौकरी में आपको एक्स्ट्रा कन्वेंस दिया जा सकता है, एक्स्ट्रा कुछ बात आपकी मान ली जा सकती है। ये सप्ताह ऐसा होने के योग बनते हैं। साथ ही साथ नई नौकरी का अच्छा पैकेज का योग बनता है। तीसरा, अचानक आपको धन लाभ होगा। अब हम बात कर लेते हैं रिलेशन के बारे में कि रिलेशन कैसा रहने वाला है। तो इस सप्ताह सप्तम में केतु है, यानी देखा जाए तो सप्तम में केतु है तो एक तो पार्टनर अगर वाहन चलाता है आपका और खासकर टू व्हीलर वाहन चलाता है तो उनको सावधानी रखनी है, हल्के फुल्के वाहन पे खर्चा या हल्का फुल्का एक्सीडेंट के योग बन रहे हैं। साथ ही साथ आपका पार्टनर आपकी हर बात पे शक करेगा, संदेह करेगा, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ देखा जाए पार्टनर आपकी हर बात की कमी निकालेगा। तो कुल मिला के इस सप्ताह मेष राशि वाले जातक को या जातिकाओं को थोड़ा सा कंट्रोल में रहना है, क्योंकि पार्टनर की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। अब बात कर लेते हैं करियर के बारे में। तो करियर में देखा जाए तो शनि आपके लाभ भाव में इस सप्ताह बैठे हुए हैं, यानी कि करियर में अगर आप नई नौकरी के बारे में सोच रहे हैं या बॉस से कोई प्रस्ताव लेने हैं या बॉस से कोई बात करनी है, मैनेजमेंट से कोई बात करनी है, तो ये सप्ताह अति उत्तम रहेगा क्योंकि शनि आपके लाभ में बैठा है। या आपको ऐसा लग रहा है काम में कुछ ढिलाई हो रही है, किसी व्यक्ति के कारण लापरवाही हो रही है, तो आप कहीं ना कहीं उसका विरोध भी इस सप्ताह कर सकते हैं। साथ ही साथ ये सप्ताह आप कई तरह के प्रोजेक्ट में बिजी रहेंगे, यानी कुल मिला के ये सप्ताह आपका नॉर्मल रहने वाला है, करियर में नॉर्मल रहेगा। अब बात कर लेते हैं वृषभ राशि की। तो वृषभ राशि का देखा जाए तो ये पहले तो स्वास्थ्य के बारे में बात कर लेते हैं। तो स्वास्थ्य के स्वामी इस सप्ताह व्यय भाव में शुक्र और राहु के साथ बैठे हैं। शुक्र और राहु आपकी राशि के स्वामी शुक्र और राहु एक साथ बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं राहु अनिष्ट कारक ग्रह है। शुक्र के साथ में बैठने से शुक्र जीव जीव जंतु को का भी कारक होता है। तो पहले हम स्वास्थ्य के बारे में बात कर लेते हैं। तो स्वास्थ्य तो वैसे तो आपका ठीक है, ये जो सप्ताह है आपका स्वास्थ्य फिट एंड फाइन रहेगा। बस किसी जानवर से आपको थोड़ा भय हो सकता है, यानी कि कुत्ते बिल्ली से अगर आप खेल खेलते हैं तो उनको ज़्यादा परेशान ना करें, नहीं तो वो हल्का पंजा हल्का आपको काट सकता है, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ धन की स्थिति के बारे में वृषभ राशि की बात करें तो मित्रों के कारण या किसी जान पहचान से आपको कोई धन संबंधी बड़ा काम मिल सकता है या कोई धन लाभ हो सकता है। इस सप्ताह जो धन है आपका बिजली या आपके उपकरणों में भी खर्च होने के योग बनते हैं। और ऑफिस में, ऑफिस से अगर देखा जाए धन संबंधी कोई ना कोई आपको अच्छी न्यूज़ आपके बारे में सुनने को मिलेगी, यानी कि अच्छी खुशखबरी आपको धन संबंधी ऑफिस के माध्यम से आपको मिल सकती है। रिलेशन के बारे में अगर हम बात करें तो देखा जाए तो रिलेशन भाव के जो स्वामी हैं वो मंगल है, तो रिलेशन इस सप्ताह यानी 20 से 27 मार्च के बीच में ठीक ठाक रहने वाला है। बस क्या है कि पार्टनर का वाहन पे खर्चा हो सकता है, यदि वो वाहन चलाते हैं तो उनका चालान हो सकता है, खर्चा हो सकता है, वाहन अचानक से खराब हो सकता है। अन्यथा आपके रिलेशन में सब कुछ ठीक है। बस ये कि जो योजना आपने मार्च में कहीं घूमने जाने की आप दोनों ने बना रखी थी वो कैंसिल होती हुई नजर आ रही है, अन्यथा पार्टनर के रिलेशन अच्छे हैं। अब बात करते हैं वृषभ राशि के करियर के बारे में। तो करियर भाव में अगर देखा जाए तो शनि दिग्बली शनि बैठे हैं, यानी कि पहला चीज इस सप्ताह आपको हर काम में ओवर कॉन्फिडेंस हो सकता है और ओवर कॉन्फिडेंस के कारण आपसे गलती हो सकती है। इसलिए इस सप्ताह चाहे आप नौकरी करते हैं चाहे बिजनेस करते हैं, आप ओवर कॉन्फिडेंस ना हो, क्योंकि शनि जब भी दसम में बैठता है तो एक ही गलती जातक से होती है, वो ओवर कॉन्फिडेंस हो जाता है, जिस कारण से बहुत सी बातें बिना सुने बिना जाने उन पर हाँ साइन कर देता है या हाँ बोल देता है। तो याद रखिएगा कि शनि इस सप्ताह आपके दसम में, आप कोई भी बात कोई भी निर्णय करियर से रिलेटेड ले रहे हैं तो पहले उसको पढ़ें, पूरा डॉक्यूमेंट पढ़ें या पूरी तरह से सुने, उसके बाद साइन करें। मित्रों से किसी टॉपिक को लेकर वाद विवाद भी छोटा मोटा रह सकता है। अगर पूरा देखा जाए ये सप्ताह आपके करियर के लिए आपको प्रभावशाली व्यक्ति बनाएगा, आपका व्यक्तित्व प्रभावशाली रहेगा। कुल मिला के करियर की स्थिति अच्छी है। अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि के लिए देखा जाए तो यहाँ पर मंगल नीच के बैठे हैं आपकी राशि में, यानी 20 से और 27 मार्च तक देखा जाए तो सबसे पहले स्वास्थ्य के बारे में बात करें, ईएनटी की प्रॉब्लम या एलर्जी की प्रॉब्लम आपको रह सकती है। गुस्सा बहुत आएगा, चिड़चिड़ापन, मन किसी चीज का करेगा नहीं, बात बात पे आपको गुस्सा आएगा, नेचर में बड़ा चेंज आ रहा है इस सप्ताह, यानी कि गुस्सा बहुत आएगा आपको। आप धन की स्थिति की बात करें तो धन की स्थिति की बात करें तो धन के स्वामी चंद्रमा है, तो धन की समस्या आपको इस सप्ताह रहने वाली है, यानी कि माता पिता पे आपका कोई धन खर्च हो सकता है या माता पिता को कोई धन की हानि हो सकती है, ऐसा योग एक तो इस सप्ताह बन रहा है। प्लस आपका जो धन इस सप्ताह आना था वो इस सप्ताह डिले हो सकता है। धन के लिए इस सप्ताह आपको बड़ा परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। करियर के बारे में अगर बात करें तो करियर के लिए ये सप्ताह मिथुन राशि का अच्छा है। सूर्य बुध गुरु तीनों ग्रह आपके दसम भाव में बैठे हैं, तो इस सप्ताह देखा जाए तो अगर आप नई नौकरी स्विच करना चाहते हैं या मैनेजमेंट से कोई बात करना चाहते हैं तो ये सप्ताह आपके लिए लाभकारी है, क्योंकि बुध आदित्य योग बन रहा है। काम संबंधी आपको दूसरे शहर की यात्रा भी करनी पड़ सकती है, कार्य का आपको लाभ होगा, यानी कि इस सप्ताह जो आप काम के लिए मेहनत करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। बॉस भी इनफैक्ट आपके काम की तारीफ करेगा, नया प्रोजेक्ट नया ऑफर आपको मिल सकता है। तो कुल मिला के करियर के लिए एटलीस्ट 20 से 27 मार्च बहुत अच्छा रहेगा, मेहनत करें। बात करते हैं मिथुन राशि के रिलेशन के बारे में। तो रिलेशन भाव बहुत अच्छा है इस सप्ताह, रिलेशन अच्छा रहेगा। परिवार के साथ में, लव पार्टनर या लाइफ पार्टनर के साथ में या तो तीर्थ यात्रा के योग बनते हैं या किसी मंदिर के यात्रा के योग बनते हैं, किसी पूजा पाठ में आप शरीक होंगे। तो कुल मिला के रिलेशनशिप भी इस सप्ताह अच्छा है। उसके बाद बात कर लेते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि का देखा जाए तो सबसे पहले स्वास्थ्य के बारे में बात कर रहे हैं। जो चंद्रमा है, कहते हैं चंद्रमा मनसो जाता, चंद्रमा अष्टम भाव में बैठा है, तो ये जो सप्ताह है आप मानसिक रूप से थोड़े परेशान हो सकते हैं। अपने आप ही ऑटोमेटिकली मन को तृप्ति नहीं मिल पाएगी, क्योंकि चंद्रमा इस सप्ताह आपके अष्टम भाव में बैठा है। साथ ही साथ माता पिता के भी स्वास्थ्य में थोड़ा हल्का फुल्का कष्ट रहेगा और थोड़ा आपका ध्यान इस इस सप्ताह गड़बड़ है तो आप फिसल सकते हैं। तो कहीं भी वॉक करते हैं, चलते हैं, फिसलन वाली जगह पे कर्क राशि वालों को थोड़ा सावधानी रखनी है और एकाग्रचित्ता रखनी है। धन की स्थिति की बात करें तो सूर्य जो है आपके नवम भाव यानी त्रिकोण भाव में बैठा है, सिंहासन योग का निर्माण करा रहा है। यानी सिंहासन योग का मतलब आपको अच्छी पद प्रतिष्ठा मिल सकती है इस सप्ताह। इस सप्ताह आपको अचानक बड़ा धन की डील या धन प्राप्त हो सकता है। इस सप्ताह आपका धन पूजा पाठ में भी आपका खर्च होगा। तो कुल मिला के इस सप्ताह जो सिंहासन योग मिल रहा है इससे आपको बड़ी डील, बड़ा धन लाभ प्राप्त हो सकता है। करियर के बारे में अगर हम बात करें तो करियर में शुक्र और राहु दोनों ग्रह विराजमान है, तो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉनिक आइटमों में आपका खर्चा होगा, आपकी मशीनें कार्यस्थल की खराब हो सकती हैं। यदि आपका कंप्यूटराइज्ड काम है, सॉफ्टवेयर ऑनलाइन काम है, तो आपके कंप्यूटर खराब हो सकते हैं, उनकी खराबी आ सकती है, जिसमें आपका धन खर्च होगा, थोड़ा काम भी डिले हो जाएगा कुछ दिनों के लिए। लेकिन काम के लिए ये जो सप्ताह है शुभ फलदायक है। नया काम का प्रोजेक्ट का ऑफर मिलेगा, नई डील आपको मिलेगी। बस भागा दौड़ी ज़्यादा है, भागा दौड़ी इस सप्ताह ज़्यादा है, लेकिन काम के लिए शुभ है। हाँ, मशीनों से आप थोड़ा परेशान रहेंगे। बात करें कर्क राशि के रिलेशन के बारे में, तो रिलेशन की जहाँ तक बात करें तो पार्टनर के माता पिता के स्वास्थ्य में कुछ गड़बड़ी है, बाकी रिलेशन सब कुछ अच्छा है। पार्टनर अपने माता पिता के हेल्थ के लिए थोड़ा परेशान रह सकता है इस सप्ताह। सिंह राशि की अगर बात करें तो कहीं ना कहीं जो इस सप्ताह जो बहुत इंपॉर्टेंट योग बन रहा है वो कहते हैं ध्वजा योग। ध्वजा योग का मतलब आपको कोई मान सम्मान प्राप्त हो सकता है या किसी सामाजिक संस्था से आपको मान सम्मान पद का ऑफर मिल सकता है। ऐसा योग बन रहा है क्योंकि ध्वजा योग सिंह राशि पे बन रहा है। धन की स्थिति की बात करें तो इस सप्ताह बुध आदित्य योग बन रहा है, यानी कि तीन जगह से छोटा मोटा आपको धन लाभ हो सकता है। अब वो तीन जगह जानने की कोशिश करते हैं। एक तो ऑफिस से आपकी कुछ बातें, कुछ डिमांड मान ली जाएगी। दूसरा देखा जाए तो माता पिता से भी कोई गिफ्ट, कोई उपहार आपको मिल सकता है। तीसरा, आपका जान पहचान मित्रों से कोई एक्स्ट्रा इनकम के या एक्स्ट्रा काम के योग भी नजर आ रहे हैं। तो धन की स्थिति इस सप्ताह अच्छी है। करियर के बारे में अगर बात करें तो शुक्र और राहु दोनों चीज़ें बैठी हुई है, यानी खर्चा आपका अधिक रहेगा इस सप्ताह। यानी कि आप इस सप्ताह की अगर हम बात करें तो आप बहुत जगह पे दूसरे शहर की काम के सिलसिले में यात्रा करेंगे, पेट्रोल लगाएंगे, डीजल फूकेंगे, लेकिन काम उतने सफल नहीं होते। यानी कि दस कामों में से आपको तीन या चार कामों में ही सफलता मिलेगी। साथ ही साथ जो नया काम आपको मिलेगा भी इस सप्ताह तो वो ऐसा लगेगा कि कैंसिल हो गया या उस काम में टेंशन ज़्यादा रहेंगी। अब बात कर लेते हैं रिलेशन के बारे में। तो रिलेशन में देखा जाए तो आपके पार्टनर से आपकी बॉन्डिंग अच्छी है, लेकिन पार्टनर को इस सप्ताह हेल्थ की प्रॉब्लम, खासकर माइग्रेन या सर दर्द की प्रॉब्लम में ज़्यादा रह सकती है, यानी पार्टनर सर दर्द और माइग्रेन से परेशान रह सकता है। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि की। तो ये सप्ताह यानी 20 मार्च से लेकर 27 मार्च तक देखा जाए तो आपके कुंडली में बुध आदित्य योग बन रहा है, यानी कि स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। या तो आप किसी एक्टिविटी में इस सप्ताह भाग लेने वाले हैं, या तो खेल में, रनिंग में, वॉकिंग में, जिम में, योगा में, आप किसी ना किसी एक्टिविटी में भाग लेने के आपके योग बन रहे हैं। साथ ही साथ धार्मिक कार्यों में या तो फिर आप इन्वॉल्व हो जाएंगे, किसी पूजा पाठ हवन में आप शरीक हो सकते हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। धन की स्थिति की बात करें तो धन की स्थिति कन्या राशि की इस सप्ताह यानी 20 से 27 मार्च बहुत अच्छी नहीं है। धन भाव में केतु कुंडली मार्ग के विराजमान है, तो किसी वस्तु हानि, किसी वस्तु की आपकी हानि हो सकती है, मोबाइल धन की आपकी हानि हो सकती है, इलेक्ट्रिक आइटमों में आपके खर्चे हो सकते हैं, या एसी घर में ठीक कराना पड़ा, वॉशिंग मशीन या टीवी या इलेक्ट्रॉनिक जो आइटम है उसमें आपके खर्चे अचानक बढ़ सकते हैं। साथ ही साथ धन के लिए इस सप्ताह किसी से वाद विवाद भी होगा, लेकिन धन का फ्लो आपका नॉर्मल है, यानी कि कुछ चीज़ें अच्छी कुछ चीज़ खराब है। करियर के बारे में अगर कन्या राशि की देखें तो यहाँ भी बुध आदित्य योग बन रहा है। काम संबंधी दूसरे शहर की आपकी यात्राएं ज़्यादा रहेंगी इस सप्ताह। साथ ही साथ ऑफिस मित्रों के साथ में आप किसी पूजा पाठ में शरीक होंगे, मंदिर जाएंगे या तीर्थ यात्रा में जाएंगे। नया प्रोजेक्ट, नया काम आपको इस सप्ताह मिल सकता है। रिलेशन के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ भी बुध आदित्य योग का ही जादू है। आप पार्टनर के साथ में किसी पूजा पाठ घर में करने वाले हैं या पूजा पाठ में शरीक होंगे। साथ ही साथ आपका पार्टनर यदि वर्किंग है तो उनको पद धन का लाभ इस सप्ताह मिलने वाला है।
अब बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि के लिए ये सप्ताह देखा जाए 20 से 27 मार्च के बीच में अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं पहले हम स्वास्थ्य की बात कर लेते हैं तो आत्मविश्वास में वृद्धि आपकी नजर आएगी, पुरानी समस्याओं का समाधान ऑटोमेटिकली हो जाएगा, यानी कि ये जो सप्ताह है तुला राशि का स्वास्थ्य अच्छा रहने वाला है। धन की स्थिति की बात करें तो दो जगह से धन लाभ प्राप्त हो सकता है। एक तो एक्स्ट्रा इनकम के आपके योग या एक्स्ट्रा इनकम या एक्स्ट्रा काम के योग बनते हैं। साथ ही साथ किसी वस्तु के क्रय यानी कि किसी वस्तु के को बेचने से आपको कुछ लाभ प्राप्त हो सकता है। धन की स्थिति इस सप्ताह पहले सप्ताह से बहुत अच्छी है। अब बात कर लेते हैं परिवार के बारे में। तो पारिवारिक स्थिति थोड़ा इस सप्ताह गड़बड़ है, यानी माता पिता को स्वास्थ्य संबंधी हल्का कष्ट रह सकता है, ऐसा योग नजर आ रहा है। करियर की बात करें तो करियर में तुला राशि का इस सप्ताह बुध आदित्य योग बन रहा है, यानी बॉस आपके काम की तारीफ करेंगे। साथ ही साथ ऑफिस से कोई सुख सुविधाओं में वृद्धि हो जाएगी, आपकी कोई डिमांड मान ली जाएगी, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ काम के सिलसिले में दूसरे शहर की या लंबी दूरी की यात्रा इस सप्ताह लिखी है। बात करें रिलेशन की तो इस सप्ताह रिलेशन भाव में बुध आदित्य योग बन रहा है, यानी पार्टनर को पद धन के लाभ होगा, ऐसा योग नजर आ रहा है। पार्टनर के साथ में बड़ा पूजा पाठ कोई साधना आप करने वाले हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। रिलेशन अच्छा है। बात कर ले वृश्चिक राशि की, तो वृश्चिक राशि का ये, ये सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्वास्थ्य के बारे में। तो स्वास्थ्य थोड़ा इस सप्ताह गड़बड़ रहेगा, एलर्जी की प्रॉब्लम, फोड़े फुंसी की प्रॉब्लम आपको रह सकती है इस सप्ताह। धन की स्थिति की बात करें तो धन भाव के स्वामी है गुरु। गुरु इस सप्ताह हंस योग का निर्माण करा रहे हैं, यानी रुका हुआ धन आपको मिलेगा। धन संबंधी कोई बड़ी डील आपकी इस सप्ताह बन सकती है या अचानक धन लाभ आपको मिल सकता है। तो धन की स्थिति बहुत अच्छी है। करियर के बारे में बात करें तो इस सप्ताह बुधादित्य योग बन रहा है, यानी कि नया काम का आपको कोई ऑफर मिल सकता है या नए प्रोजेक्ट में आपका नाम सिलेक्ट हो सकता है। काम के सिलसिले में छोटी मोटी यात्राएं इस सप्ताह मिलेगी और आपका काम की तारीफ भी होगी। रिलेशन के बारे में अगर बात करें तो रिलेशन के लिए वृश्चिक राशि के लिए ये सप्ताह भारी रहेगा। पति पत्नी या प्रेमी प्रेमिकाओं में वाद विवाद रहेगा, मतभेद बहुत ज़्यादा रहेंगे। अब बात कर लेते हैं धनु राशि की। तो धनु राशि में अगर बात करें सबसे पहले स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य ये जो सप्ताह है 20 से 27 का, इसमें अच्छा रहने वाला है। बस पूजा पाठ या मंदिर के दर्शन आप करने वाले हैं, पूजा पाठ करने वाले हैं, ऐसा युग नजर आ रहा है। धन की स्थिति की बात करें तो कहीं ना कहीं इस सप्ताह आपकी मध्यम रहने वाली है, यानी कि जितनी आप मेहनत करेंगे उसी के अनुसार आपको फल मिलेगा। मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, प्लस धन के लिए या किसी वस्तु के लिए भाई बहनों से वाद विवाद भी इस सप्ताह बन रहा है। साथ ही साथ करियर के बारे में बात करें तो बुधादित्य योग करियर में बन रहा है, नया काम आपको मिल सकता है। करियर में बॉस से कोई लाभ आपको मिल सकता है या बॉस आपको किसी ऐसी जगह में भेजेगा जहां से आपको लाभ होगा। साथ ही साथ देखा जाए तो रुका हुआ सरकारी काम भी इस सप्ताह बन रहा है। रिलेशन की बात करें तो देखा जाए तो ये जो सप्ताह है, पति पत्नी या प्रेमी प्रेमिका, उनको एलर्जी की समस्या आपके पार्टनर को रहेगी, शरीर पीड़ा की प्रॉब्लम रहेगी, लेकिन उनके करियर के लिए ये सप्ताह उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो आपका पार्टनर यदि वर्किंग है तो उनको करियर में पद धन लाभ का योग बनता है, बॉस उनके काम की सराहना करेंगे, यानी ऑफिस में उनकी तारीफ होगी, याद रखिएगा। अब बात करते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के लिए ये सप्ताह देखा जाए तो स्वास्थ्य के बारे में चर्चा कर लेते हैं। स्वास्थ्य आपका सामान्य रहेगा, थोड़ा बिजी रहेंगे इस सप्ताह आप, साथ ही साथ धार्मिक कार्यों में इन्वॉल्व रहेंगे, या तो मंदिर के कामों में इन्वॉल्व रहेंगे या धार्मिक कार्यों में आप इन्वॉल्व रहेंगे। धन की स्थिति की बात करें तो इस सप्ताह मेहनत बहुत ज़्यादा है, यानी मेहनत करके ही धन मिलेगा। और देखा जाए तो धन के लिए हल्का फुल्का माता पिता से वाद विवाद हो सकता है। धन की स्थिति ओवरऑल इस सप्ताह नॉर्मल है। परिवार की स्थिति के बारे में बात करें तो शुक्र और राहु दोनों परिवार भाव में बैठा है, तो बिजली के उपकरणों पे आपका धन खर्च होगा, यानी कि बिजली संबंधी या मशीन से संबंधित चीज़ों में आपके खर्चे हो रहे हैं इस सप्ताह। करियर के बारे में देखा जाए तो इस सप्ताह बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ेगा, ऑर्डर आपके कैंसिल, क्लाइंट से वाद विवाद ज़्यादा रहेंगे और कार्यों में मैं असंतोष रहेगा, यानी कि ये जो सप्ताह है काम के लिए बहुत अच्छा नहीं है। रिलेशन के लिए अगर बात करें तो रिलेशन में भी आपके पार्टनर को शरीर पीड़ा अधिक रहेगी इस सप्ताह, यानी आपका पार्टनर शारीरिक प्रॉब्लमों से ज़्यादा प्रॉब्लम परेशान रहेगा। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि के लिए ये सप्ताह देखा जाए तो सबसे पहले स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो इस समय इस सप्ताह स्वास्थ्य थोड़ा गड़बड़ है। घुटनों में दर्द की प्रॉब्लम, नसों में या पैरों में, पिंडलियों में दर्द की समस्या आपको रहेगी। कुछ लोगों को ये समस्या नहीं तो कुछ लोगों को एसिडिटी की गंभीर समस्या रहेगी। धन की स्थिति की बात करें तो धन की स्थिति इस सप्ताह बहुत अच्छी है। बुधादित्य योग बन रहा है, यानी कि 20 से 27 मार्च तक तीन जगह से धन संबंधी कोई अच्छी सूचना आपको मिल सकती है। पहला चीज अगर देखा जाए तो कोई डील लेके आपके पास आ सकता है, उससे आपको धन लाभ होगा। सरकारी रुका हुआ काम या सरकारी फंसा हुआ धन आपका मिल सकता है। साथ ही साथ अचानक बड़ा धन लाभ आपको कोई हो सकता है। तो तीन जगह से धन संबंधी कोई शुभ सूचना आपको मिल सकती है। करियर की बात करें तो करियर इस सप्ताह सामान्य रहेगा, थोड़ा बिजी शेड्यूल रहने वाला है। बस मशीनों में या बिजली की खराबी के कारण थोड़ा काम डिले हो सकता है, थोड़ा आप परेशान रह सकते हैं थोड़ा बहुत, उसके बाद स्थिति नॉर्मल है। रिलेशन में अगर देखा जाए तो इस सप्ताह देखा जाए चाहे पति पत्नी हो चाहे प्रेमी प्रेमिका हो, पार्टनर के साथ में तीर्थ यात्रा या मंदिर जाने के योग बनते हैं और पार्टनर के कार्य में उनको तारीफ मिलेगी। साथ ही साथ पार्टनर को अपने काम में कुछ पद धन का लाभ भी मिल सकता है।
अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि, कुंभ की हमने बात कर ली, अब बात कर लेते हैं मीन राशि के बारे में। तो मीन राशि के बारे में बात करें तो इस सप्ताह सूर्य, गुरु और बुध आपके ही राशि में विराजमान है। तो देखा जाए तो इस सप्ताह धार्मिक कार्यों में आपकी रुचि रहेगी, या तो आप घर के अंदर कुछ धार्मिक कार्य कराने वाले हैं या मंत्र का पाठ करने वाले हैं और नया कुछ सीखने वाले भी हैं इस सप्ताह और नई कोई पुस्तक पढ़ने वाले हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। यानी इस सप्ताह आपका स्वास्थ्य, आपका मानसिक स्वास्थ्य, शारीरिक स्वास्थ्य वेल एंड गुड है। धन की स्थिति के बारे में बात करें तो धन की स्थिति भीड़ भाड़ वाली जगह पे अगर मीन राशि वाले जा रहे हैं तो ध्यान रखें आपकी वस्तु चोरी या गुम होने के योग बनते हैं। हाँ, हालांकि धन की स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी इस सप्ताह। करियर के बारे में बात करें तो करियर में हंस योग बन रहा है, यानी पद प्रमोशन के अच्छे योग बन रहे हैं। कोई प्रोजेक्ट अगर आपको चाहिए तो आप इस सप्ताह अपने मैनेजमेंट, अपने बॉस से बात कर सकते हैं, आपकी बात सुनी जाएगी, याद रखिएगा। साथ ही साथ करियर में कुछ बड़ा परिवर्तन, मैनेजमेंट में बड़ा परिवर्तन आपको देखने को इस सप्ताह मिल सकता है, जो कि आपके लिए लाभकारी है। जो भी काम इस सप्ताह आप करेंगे उसमें सफलता आपको मिल सकती है, ऐसा योग बन रहा है। साथ ही साथ आप रिलेशन के बारे में बात करें, चाहे पति पत्नी हो, चाहे प्रेमी प्रेमिका हो, पार्टनर के साथ में मंदिर या तीर्थ यात्रा के योग बनते हैं। साथ ही साथ पार्टनर आपको अपने करियर से संबंधित कोई शुभ खुशखबरी दे सकता है। यानी कुल मिला के देखा जाए तो रिलेशन भी बहुत अच्छा रहेगा इस सप्ताह। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में हमने चर्चा करी साप्ताहिक राशिफल के बारे में। ये कार्यक्रम अगर आपको अच्छा लगता है तो अगर आप फेसबुक में देख रहे हैं, यूट्यूब में देख रहे हैं तो कम से कम सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। जय माता दी।